खटकाट अरे दर्वाजी भी कोई है यह आपका तारा है अरे कद्दू की शादी में कद्दू की शादी में यूसे इस दो कद्दू है अरे बड़ी खुस हो रही है मैं तो कद्दू की शादी में जा रहे हैं कद्दू की शादी में अच्छा हाँ कद्दू की शादी में जा रहे हैं मैं भी जाओंगी हाँ कद्दू की शादी में मैं भी जाता मोची शलो मा हाँ तुबी चेना। मैं तो कद्दू की शादी में जा रहे हूं, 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 मैं तो कर्दू की शादी में जा रहे हूं, कर्दू की शादी में, मैं भी चलू मैं तो कर्दू की शादी में बाजा बाजाओंगा अरे करीला कहां से आ गया? हाँ हाँ मैं भी जाओंगा कर्दू की शादी में अरे तू निजाएगा अरे मैं तो जाओंगा कद्दू की शादी में मैं तो जाओंगा कद्दू की शादी में करेला नहीं जाता शादी में मैं तो जाओंगा कद्दू की शादी में करेला नहीं जाता करेला कहीं तुने शादी में जाता मुझा देखा के करेला मैं तो जाओंगा मैं तो करेला की शादी में जरूर जाओंगा करेला नहीं जाता सादी में कोई भी नहीं पिसंद करता है मुझे करेला क्यों बनाया मुझे और कुछी मना लेता है तो अच्छा में मर जाओं करेला खाना चाहिए ना कौन-कौन बच्चा करेला नहीं खाता चाहिए बताओ किस-को करेला कड़वा लगता है लगता है ना करवा इधर से अटो इन बच्चों से भी पूछते है अटाओ आप इधर हज़व साइड में सारी सबजी हज़व साइड से बच्चो आप लोग करेला खाते हो या नहीं कुछ बच्चे नहीं खाते ना करेला क्यों निखाते हैं क्योंकि करेला सब को कैसा लगता है तो फिर अगर हम करेले को निखाएंगे तो करेले को कैसा लगेगा बुरा लगेगा ना क्योंकि उसे कोई शादी में भी निले जाना चाहता सब भिंडी को सब लेके जाएंगे टमाटर को है ना मूली को मटर को आलू को सब लेके जाते हैं सौरी सबदी जाती आपने की शादी में करेला देखा है करेला नहीं बनता तो करेले को बहुत बुरा लगता है है ना तो हमें क्या करना चाहिए क्या करेंगे भंब जादी में भी लेकर जाना चाहिए और हमें करेली के सबदी भी खानी चाहिए चाहिए ना बच्चो चाहिए ना चाहिए ना चुला पोयम बोलेंगे सब कत्दू जी की चली की पराद हुई बता सोगी बरसा में यंकी गाड़ी के रूपर जेडे कत्दू राजर सर्जंपोर प्याजी बिल्मर खूब जाया बाजा मेथी पाल बिंडी दोरे तिंडा मूली गाजर बने बराती नाच रहेते आलू मटर टमाटर कर्दू जी मस्ते मुस्तकाते लोकी दना सोगी बरसा में दनी गाड़ी के रूपर बेर जाया चूचा मसा आया ना सबको जी आप नीचे बैटो नीचे बैटो एक बाब बताओ इस कहानी से हमें ये जो आपने प्ले किया अश्य से हमें क्या पता चला एक तो हमें सभी को एक समझना चाहिए है ना जैसे आपी क्लास में कोई बच्चा छोटा है है ना कोई बड़ा है किसी बच्चे को आपी क्या दे तो तो ये करी नहीं सकता तो उसको बच्चे को कैसा लगता है तो हमें क्या करना चाहिए हमें सबको प्यार करना चाहिए है ना जैसे हमने करेले को इतना पुरा लगाता हो गयाता हमें मरी जाओं है ना तो हमें क्या करना है सब को सबको एक सा प्यार देना है ठीक है चलो क्लैपिंग करो